परताप सिंग केरो पंजाब के एक परमुक राजनीति गए और नेता थे पंजाब के मुख्य मंत्री रहे उस समय पंजाब के अंतरगत हर्याना और हिमाचल परदेश भी थे परताप सिंग का जनम अमरिटसर जिले के केरो नामक रामक ग्राम में हुआ था खालसा कॉलेज से बिये कर अमरिका गए और वहां के मिशीगन विश्विध्याले से एमे किया और वहीं वे भारत की राजनीति की और अग्रसर हुए भारती स्वतनत्रता के लिए अमेरिका में गदर पार्टी के नाम से जो संस्था इस्थापित हुई थी उसके कार्यों में आप सकिर्य रूप से भाग लेने लगे भारत वापस आने पर 1926 ए में वे भारती राष्ट्रे कॉंग्रेस में सम्मीलित हुए और तब से स्वतनत्रता प्राप्त होने तक कॉंग्रेस के आंदोलनों में निरंतर भाग लेते रहे और जेल गए भारत के स्वाधीन होने के पस्चात आप विधान सभा के सदस्से निर्वाचित हुए और अंतोगत्वा पंजाब के मुख्यमंत्री बने जिन दिनों वे मुख्यमंत्री थे उन दिनों पंजाब की राजनीतिक इस्तिती अत्यंत विस्फोटक थी उन दिनों मास्ट तारा सिंग के नेतरत्व में स्वतनत्र पंजाब जोरों से चल रहा था प्रांत में एक प्रकार की अराजकता मची हुई थी केरों ने अपने सूदरन वेक्तित्व और राजनीतिक दूरदर्शिता से आंदोलन का सामना किया और उनकी कूटनीती आंदोलनों के मुख्य स्थम्पास्टर तारा सिंग और संथ फते सिंग के में फूट उत्पन करने में सफल हुई तथा आंदोलन छिन भिन हो गया वे एक इस्तिर और प्रभावशाली शाशक के रूप में उभर कर सामने आये उन्होंने अपने प्रदेश की आर्थिक अवस्था को विक्सित करने का स्वार्मगीन प्रियास किया उद्ध्योग और किशी दोनों ही छेत्रों में पंजाव में अभूत पूर्व उन्नती की उन्हों परवेक्तिक पश्पात और भष्टाचार के आरोप लगे और उन्हें 1964 इव में मुख्यमंत्री पत का प्रितयाग करना पड़ा 1962 में जब चीन ने भारत पर आकर्मन किया तो केरों ने बहुत साहता की 1939 में शिरुमणी अकाली दल में सम्मीलित होकर भारती सोतंतरता संग्राम में भी योगदान दिया केरों ने आसायोग आंदोलन में भाग लिया और 1922 में पास साल के लिए जेल में बंद कर दिये गए उन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में भी सकिर्य रूप से भाग लिया परताप सिंग केरों ने अपने मुख्य मंतरित्व कारेकाल में विकास के कई कार्य पूरे किये इनमें मुख्य भाकड़ा नागलबान, कुरू छेत्र और पटियाला की पंजाब यूनिवर्सिटी, लुधियाना का किर्शी विश्विध्याले, हिसार का पशू चिकित्सा कॉलेज पर मुख्य इन्होंने पंजाब के ओधोगी करण के लिए भी कई कदम उठाए उसके कुछ ही दिनों बाद 1965 के प्रारम में एक दिन जवे मोटर कौर द्वारा दिल्ली से वापस लोट रहे थे, मार्ग में कुछ लोगों ने उन्हें गोली मार दी और ततकाल उनकी मृत्ति हो गई